तो जब भी मेरे व्लॉग की शुरुवात होती है ना तो इस शॉप से ही होती है क्योंकि यहीं से मैं डिसाइड करता हूँ कि मुझे कहा जाना है और कहा नहीं जाना है मैं जा रहा हूँ आज अपनी दोस्त की शादी में तो फिलाल अभी मैं निकलने वाला हूँ यहां से और एक दोस्त मेरा मनानी से आ रहा है तो इसको मैं घागस में मिलूँगा यह है मिस्टर सुरेकांट जिससे हम आपको मिलवाना चाते थे मिस्टर सुरेकांट इनके भाई जानते हैं तेरे को मदलब जिनकी साथ हुए जानते हैं अच्छ से जानते हैं फिर ऐसी मदलब कि हाँ तो निकल गए अपने दूसरे पड़ाव से भी घागसे में शूट कर रहा था वीडियो लेकिन यहां तक पहुंसते पहुंसते हैं वो वीडियो शूटी नहीं हुआ उसम तो एक दोस्त है हमारा वो आगे निकल चुका है अभी जस्ट उसके घर से निकले हम लोग चाय पीया हमने है मुस्कुराने की वजा तुम हो है इत्क कुलात जन गुन टंए की वजा रहा 9 तू हैं सूरूं सूरू ना यहां से याथिख सख्ड आए और जुआ स्थ सानु आए जो रास्त डा यो ज घ्रतानी हो राइट केको दिलिए यहां से आप कि जाते हैं जब भी कोई अल्ट्र डट्रक यहां से निकलते हैं यह वाले ट्रक है न सारे बागा फेक्टरी के हैं एसई सी बरमाना अमबुजा सेमेंट फेक्टरी तालला घाट की गाड़े भी यहां पर चलती हैं मौसम काफी अच्छा हो चुका है लेकिन इस टाइम पर सुरू फिर क्या सोचा कब शादी करेगा फिर क्या सोचा कब शादी करेगा जितना दूर तू शादी से जा रहा है न सुरू उतना दूर तू सरकारी नौकरी से जा रहा है कज समसची कह रहा हूं मैं तेरेको शादी जल्दी कर ले तेरेको नौकरी मिल जाएगी लड़की देख सुरू जिन्दगी में एक ध्यान रखना सरकारी नौकरी न लगई भाइवट 2 दूसरी शाधी कर ले पर तेरी सैलरी हुआ पर तीसरी शाधी करना और तिरा जीवन धन्य हो जाएगा 7 वाइडर तेवा वाइट्र सेघ्न प своð ऐसे हैं अगर आपको जाना है किरतपूर पंजाब आपको निकल जाना ये और फिर नौनी से होते हूए सीधे चले जाओगे किरतपूर साइड कई ऐसे टेशन है न जहां से मैं बहुत बार आया हूं तो यहाँ पर आम भी बहुत ज़्यादा हुआ करते थे अभी जब सीजन लगेगा ना मैंगो का तो यहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा बैटे रहते हैं आम बेजने के लिए और वो लोकल मैंगो रहते है सुरेकंद कितना वेट है देर आजकल 57 यहाँ पर हमारे दोस्त के घर है वहाँ पर काफी ज़दा हाइट है और मुझे लगता है कि रात को लगेगी ठंड और मैं जैकेट लेके रखाऊ हूं सिर्फ एक छोटा पतला सा लेकिन यह बात है कि मैंने शर्ट ना थोड़ी मोटी डाल के रखी है शादी का डिप्रेशन यह खुश यह उसको शादी की भाई सुर्यकाद मैं प्लान कर रहा थे उसको नाम चकना, बेलना, वाल्टी, ब्रश, सर्फ यह सब चीज़े दे देते यार शादी के बाद वैसे भी उसको लेनी है वाल्टीस भी बहुत कतरनाक वाला जो पिछे पोट्रेट देख रहे हो ना जो पेंटिंग्स देख रहे हो वो इस नहीं बनाई है तो सोलन जीले में अरकी जगे नाम की जगे आती है वहाँ पे सायर मेला बहुत ज़्यादा फेमस है साधे चार मिनिट में इस बंदे ने ये पेंटिंग मनाई थी हंसरा राक मिशी की और फिर यहाँ पे इनको गिफ्ट कर दिया था और उन्होंने अपने घर पे लगाई है और यहाँ आप जितनी अची मिन्ट देख पारे हो ना भाई मदलब बहुत प्राउड फील होता है पता है ने कोने को ने को ने कोने को ने कोने ए meno इह यह था इस लूपट या को इस हुए खट सुरूपट ए तो भाई या रोड तो देख सकते हो किति ही कितना सई रच है यार पर बाद नहीं हम शादी में पूंझआएंगे आपको दूलिगाजत से हम फिल भाएंगे तो फाइयली हम पहुँच चुके शादी वाली लोकेशन पर तो यह हमारे दोस्तागर हम पहले भी यहां पर आके रखे हैं तो आज कई साल वात फिर से यहां पर एंटर हो रहे हैं लगबक साल से आठ साल बाद यहां पर आ रहे हैं झाल झाल यहां से निकलने वाले हैं जो प्लान मेंने करके रखा था कि हम इसको क्या-का गिफ्ट देंगे वह गिफ्ट हम नहीं दिया क्योंकि यह जो मेरे बाकी दोस्ते ना इन्होंने मना कर दिया कि वह ऐसा नहीं करना है तो इसको डारेक्ट चोटा मोटा ऐसा ही पैसे पूसे दे देंगे मैं बोला ठीक है भाई काम भी आएंगे इसके तो फिर सबने इसको पैसे दे दिये अब शादी में दोस्त पहुंचे हैं तो भाई वहां फोटो शूट तो होना ही होना था तो हम लोगे ने शूट फोटो शूट किया और मुझे वहां से निकलना था तो इसलिए मैं वहां से निकल गया बरात निकल गई दुला चले गाए दुललना ने और हम आगे अपने घर और काफी इंजोई कि हम लोगों इने शाम को फूफसो आप लोगों ने भी इंजोई किया होगा अगर इंजोई का तो लाइक कर देना, शेर करना, कमेंट कर देना और अच्छे ने नई तो सब्सक्कार करना मत भूला मिल देन एक्स्ट प्लो में तर तक लिए जाई शेराम को दापेस्स देगा